आपने अपने न्यूस फीड में बार बार एक ख़बर जरूर सुनी होगी कि देश के अंदर अपने देश के अंदर एक ऐसा परिवार है जिसमें चार भाई बहन है और सभी ने सिविल सेवा परिक्षा पास करके वो सभी I.S. और I.S. बन गए और मैं उस परिवार का सबसे ब आप UPC की त्यारी करते हैं या नहीं करते हैं या किसी आने competitive exam की त्यारी करते हैं लेकिन social media पे गर आप active हैं चाहे YouTube पे चाहे Instagram पे चाहे WhatsApp पे आपने अपने न्यूस फीड में बार बार एक ख़बर जरूर सुनी होगी कि देश के अंदर अपने देश के अंदर एक ऐसा परि से हूं सबसे पहले 2014 में सेवल सेवा परेक्षा पास की वैने आज आपसे में बात करूँगा कि यह यात्रा कैसे शुरू हुई क्या इसमें दिक्कतें आईं इनसे क्या सीखा हमने और आज उस सीख के बाद हम कहां तक पहुँचें अ परिडामों की हम बात कर रहे हैं, इसमें सबसे अधिक रोचक बात ये है, कि जहां पर इस परिक्षा में हर साल लाखों में सिर्फ एक व्यक्ति सेलेक्ट होता है, ऐसा कैसे हुआ कि हम चार के चारों लोग उन लाखों में अपनी जगा बना पाए, और इस यात्रा की शुरु है, लेकिन ये सब शुरू कैसे हुआ है, ये सब शुरू होता है इसकी कहानी हमारे गाउं में, जो कि है उत्तर प्रदेश के बहुत छोटा सा गाउं, जो कि परताब गर्जिले में हैं, वहां से, 90's का दौर है, हम लोग वहां पर पढ़ते थे, ये वो दौर था जब बिज रास्ते पर चलते रहें, माता-पिता हमेशा कहते थे कि जो भी पढ़ायी पढ़ा रहें, अच्छे से बढ़ा, आगे जो का देखा जाएगा, थोड़े अच्छे होंगे, थोडे कम अच्छे होंगे तो आर्च से पढ़ लेंगे, लेकिन साइंस पढ़के भी क्या होगा, पढ़के भी आगे क्या होगा इसके बारे में कोई क्लेरिटी नहीं थी हलांकि गाहे बगाहे ख़बर सुनने में मिलती थी कि हाँ यह आदमी आइस ऑफिसर बन गया यह आदमी पीस ऑफिसर बन गया और उसकी समाज में प्रतिष्ठा थी उसी कि आकरशन से कभी-कभी मन में विचार आता था कि एक्जाम देंगे किस्मत की अच्छी थी मैंने साइन साइड लिया साइन साइड में पढ़ाई करते हुए मेरा सेलेक्शन हो गया इंजिनिंग के लिए मैंने अपना इंजिनिंग कर लिया मोतिलाल नहरू से इलाबाद में और उसके बाद मैं अपनी परिक्ष बन गया और एक समय आया जब उन्होंने ग्रेजुशन अपनी कंप्लीट करने के बाद वह त्यारी उन्होंने स्टार्ट कर दी लेकिन सफलता अब भी उनसे कोशो दूर ती क्योंकि कोई दिशा ही नहीं थी कोई ग्यान ही नहीं था यहां दिल्ली आ गई दिल्ली कोई नहीं और इसलिए हम अन्हेरे में भटकते रहते थे हम बिल्कुल भरमित रहते थे इसके बावजूद कैसे मैंने एक साल में त्यारी की उसके बारे में बात करेंगे और कैसे बाद में सभी ने एक के बाद एक एक साल के अंदर सफलता प्राप्त की उसके बारे में बा कि वह दिल्ली आ गहीं और त्यारी करने लगी लेकिन एक के बाद एक साल दर साल उनको प्रिलिम्स एक्जाम तक में सफलता नहीं प्राप्त हो रही थी एक उसका कारण जो बाद में मुझको यह भी समझ वाता है जो सीए सेटी का इंट्रोडक्शन हुआ कई लोगों ने कहा क कि वह साइंस में ग्राउंड के लिए के स्टूजेंस के लिए फायदे मंद है आर्ट्स वालों के लिए के लिए लेस फेवरेबल है यह कारण हो सकता है लेकिन साल दर साल उनको सभलता नहीं मिल रही थी का पेपर उनको बड़ा कठी लगता था लेकिन जब मैं उसको देख शायद मर भी गया हो वो फिर से अपना जन्म लेने लगा फिर से अपना आकार लेने लगा दोजार बारा तक मेरी नोकरी के तीन साल पूरे हो चुके थे मुझे फॉरें जाने का मेरा नंबर आने वाला था मैंने अपने प्रोजेक्ट मैनेजर जो थे बॉस मेरे उनसे भी उन्होंने भी इस आइडिया को 50-50 सपोर्ट किया उनका तुम्हारा मन है तो तुम जा सकते हो बट यहां पर तुम एक बड़ी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी खोगे एक चीज़ की मैं तुमको गरेंटी देता हूँगी यदि तुम सेलेक्ट नहीं हुए क्योंकि सब बड़ा भाग करके मैंने देखा कि हां सवदा बुरा नहीं है लेकिन जो सबसे बड़ी चीज थी यहां पर वह था कि आपके परिवार का समर्थन आपके पास नहीं था क्योंकि एक इतनी अनिश्ची चीज है इतनी इतनी इतना अंधकार में रास्ता है कि कि किसी ने मेरा सम माटेरियल उपलब्द नहीं होता था इन सब को जोड़के फिर फाइनली मैंने निर्णे लिया कि या तो अपनी बहनों के लिए या अपने लिए या किसी के लिए मुझको यूपियस्ची का इक्जाम जो की आसान लग रहा है इसको आसान करके दिखाना है इसमें हो चुके हैं चाहे प्र Interesting में चाहीट में और जीज़ा है अइसे लोगों से लहीं त्माव इंटरनेट पर लोगों से इंटरने पर पढ़ते वियो लोगों से बात चीज गरते विए और वही सारी चीज़ें हमने शुरूद propose जुसे ूश्वर वो करते थे वहीं बुक्स प तो उसका जो सबसे पहला basic है वो है आपके basics मजबूत होने चाहिए अगर आपका basic मजबूत है तो आप कोई भी काम इस तरह का exam एक साल में निकाल सकते हैं अगर आपने ये basic बात समझ लिए कि भारत का constitution में सारी शक्तियां भारत के लोगों के अंदर नहित की गई है तो आपको constitution समझने में दो दिन का समय लगेगा ये बिल्कुल basic सी understanding इसी तरह अगर सभी subject के basic चीज़ें आप समझ गए जैसे भूगोल का एक basic है जो गर्म चीज आपको पूरा syllabus complete करने में अपनी तयारी पूरी करने में एक साल का समय लगेगा ये निशित अब दूसरी बात आती है वह है destruction को एवाइड करना जब आप तयारी करते हैं चुकि एक उम्र भी ऐसी होती है जो कि युवा उस्थम याधिकांस लोग आप हैं हम भी थे बहुत होते हैं हम यह करते हैं एधर जाते हैं इस साल के लिए एक साल के लिग थे उनको भी नहीं परता था जाता थाinfectा क्या पड़ता था अपने वाई लंबर में ने बदल दिये हर जगा आना जाना बंद कर दिया सिर्फ उन्हीं लोगों से मिलता था जिन से मुझको लगता था कि इन से मिलने में मेरा कोई फायदा है इन से मिलने में मुझको परिक्षा को लेके कोई हेल्प मिलेगी सिर्फ उन्हीं लोगों से मिल तो मैंने इतनी बढ़िया से सारी planning की कि मेरा 11 महिने में सारा syllabus complete हो जाए ऐसे बाद में ऐसे लोग मुझको मिले जिनके पास माले जे 9 महिने का समय है दस महिने का समय है आप उस दस महिने के recording अपने आपको जो भी उपलब्द समय है उसके recording अपनी planning बनाए हमने हमेशा ऐसी planning ब आएगा और आप वो planning commission की तरह पांच साल की जैसे पंच वर्षी योजना आती थी आपकी तैयारी उसी तरह योजना बद तरीके से चलती रहेगे लेकिन अगर आप planning करेंगे एक साल में आएंगे एक साल तैयारी करेंगे और एक साल की process में आप निकल जाएंगे क्योंकि य देश को आपकी सेवाओं का loss होता है अगर आप योग यह हैं और आप जल्दी पहुंचते हैं तो देश को आपकी सेवाओं का लाब अधिक मिलता है जल्दी मिलता है और आपको लाब हई है जब जल्दी पहुंचेंगे ये तीन जीज़े हैं जिनके जिनको लेके हम हमेशा आगे बढ़े, सभी को हमने आगे बढ़ाया, अपने चारों भाई बहनों को आगे बढ़ाया, और वो सभी लोग UPSC में सेलेक्ट हुए, एक और इंट्रेस्टिंग बात बताता हूँ, वो ना सिरु UPSC में सेलेक्ट हुए, बलकि उन्होंने जो भी एकजाम दिये, जैसे मेर सफलता प्राप्त हुए, यह इस प्रकार का फॉर्मूला एक हमने डेवलप कर लिया था, जब हम चारों को सफलता प्राप्त हो गई, तो यह सिलसिला यहीं रुकता नहीं है, उसके बाद तमाम लोग हमारे संपर्क में आने लगे, हमने उनको गाइड करना स्टार्ट किया, और पिछले नौ सालों में एक अंदाजा मुझको लगता है, तो सो के आसपास ऐसे लोग हो गए होंगे, जो हमारे संपर्क में आये, हमसे गाइडेंस लिया, और अब वो सेलेक्ट होकर भार सरकार को या अपने प्रदेश सरकार को अपनी सेवाएं दे रहें, इनमें कई ल सिला बन गया, इसका कारण ये भी था कि हम जब चारों सेलेक्ट हो गए, तो कई लोग हम से पूछते थे, हम चारों से अलग-अलग पूछते थे, कि आपने ये कैसे किया, एंसर आइटिंग कैसे करें, कॉंसेप्ट को कैसे क्लिरेंस की स्टेज पर ले आएं, इन सभी बात गाइडेंस देते हैं और स्टार्ट करते हैं, ये थी हम लोग की कहानी जो लगभग 90 से स्टार्ट होती है, 2012 में उसमें एक डिसीजीव टर्न आता है, एक खतरनाक मोड आता है, और वो चलते चलते अब 2022 में पहुंचती है, जिसमें 2014 में मेरा अपना सेलेक्शन होता है, मेर मेरी बहन जो IPS हैं, वो करनाटक में पोस्टेड हैं, करनाटक कादर की IPS हैं, मेरी छोटी वहन जहार खंड काडर की IES हैं, और वो राम गडिक जिला वहां की DM है, और मेरे छोटे भाई जहार खंड में ही कोडर्मा एक जिला है, वहां की DDC हैं, CDO, जिसको अपने हाँ बन कहना चाहूंगा कि यदि आप इस एक्जाम की त्यारी करने आए हैं तो निश्चित रूप से आपकी मेधा में कोई कमी नहीं है और आपके कठीन परिश्रम में किसी को कोई संदेह नहीं है लेकिन कुछ ऐसी चीजे हैं जो मैंने जिनके बारे हम लोग ने बात की उनको आप अंदर ले आएंगे आप अपने उनका आप इस्तिमाल करेंगे तो आप भी बहुत कम समय में बहुत आसानी से इस एक्जाम में सभलता प्राथ कर सकते हैं और इस एक्जाम की प्रक्रिया से बाहर निकल कर देश को अपनी सेवाएं देना प्रारम कर सकते हैं इनमें दो ऐसी तो आपकी सारी पढ़ाई लिखाई थरी की धरी रहाती है यदि आपको एकजाम के समय है और दो आपका साथ च्छोड़ देता है अब हेल स्विंडियकल है नहीं है तो यह इस बहुत हैं इसा अमेंगल इस में जाता है यह हमको पता है कि जब आप exam में mentally fit होंगे तभी आपके अंदर का सारा ग्यान exam में बाहर निकल के आप आप आएगा चाहे आप answer copy में चाहे इंटर्यू में आप अपना पूरे ग्यान का production तभी कर पाएंगे जब आप mentally alert रहेंगे और fit रहेंगे दूसरा आता है हमारे हमारे माता भीता है यह दिचारों में कोई commonality है तो हमारे माता भीता है तो आप इसी समझ सकते हैं कि वह माता भीता उनका पूरा शहयोग पूरा अशिरवाद हम सभी के साथ रहा जिसकी वजह से हम सभी एक ही तरह का result पराप्त कर पाए और जो कि एक अच्छा result है है मैं हूँ डॉक्टर खान, founder and director of KSG मेरे बारे में जानने के बाद और मेरी कहानी सुनने के बाद जो श्टॉक ने मुझे अप्रोच किया और उसके backdrop में आज एक में बहुत बड़ा announcement करने वाला हूँ आपके लिए जो श्टॉक यो मानते हैं कि उनके परिवार में बहुत कि दिक्कत की वज़े से जिसकी वज़े से वो वो उस गुर्वत्ता के training and support को प्राप्त नहीं कर पाते हैं जो कि उन्हें उन सफलता के मुकाम तक ले जाएगी जहां पर वो देश की सेवा कर सकें मैं मानता हूँ कि देश के हर युवा में एक प्रतिभा है जोश के माध्यम से आज मैं यह एक बड़ी announcement करना चाहता हूँ कि financial issue की वज़े से अगर कोई student अपने प्रतिभा का प्रयोग नहीं कर पा रहा है तो वो दिक्कत आज के बाद नहीं रहेगी आज अपको मैं जोश के माध्यम से यह बताना चाहता हूँ कि मैं बहुत बड़ी scholarship देना चाहता कि अगर देश में कोई talented व्यक्ति है जो की पढ़ना चाहता है, course करना चाहता है और civil siwa में जाना चाहता है उसको financial issues की वज़े से रुखना नहीं पड़ेगा और यह एक ऐसा मुकाम है एक ऐसा अवसर है देश का जब हम देश में गुजर रहे हैं अमरित काल से वी कन ओल्व हम साथ मिलकर आगे बढ़ते हैं